दोस्तों आप लोगों को ग्यान दर्शन बन आउसाच चैनल में श्वागत है आज हम आप लोगों को अमरूत के फूलों के बारे में जानकारी देंगे अमरूत के फूल खाने के बारे में जानकारी देंगे अमरूत के काड़े के रूप में अमरूत की पत्ती का सेबिन भी कर सकते हैं अमरूत के फूल सबजी में बना कर खा सकते हैं बहुत ही लाबदायक, बहुत ही पौश्टिक, बहुत ही गुड़कारी हैं अमरूत के फूल अमरूत के फूलों को कच्चा चबा कर खा सकते हैं इससे गैस और कब्ज में आराम मिलती है कुलेस्ट्रोल को कम करता है डायबटीज को नियंत्रित करता है अमरूत का फूल बालों को मजबूत बनाता है अमरूत के फूलों का काढ़ा भी पी सकते हैं सूखे फूलों को रिकिठा कर लें और उनका काढ़ा बना लेंगे ये बहुत उपयोगी बहुत ही लाबकारी है अमरूत के फूल और सधीये तब तुपाये जाते हैं तमाम बीमारियों से बचाओ करते हैं इसमें इंटी बैक्टिरियल गुर पाये जाते हैं जो पेट की बाहर निकालने में मदद करते हैं अमरूत के फूल बहुत ही लाबकारी बहुत ही फायदेमंद बहुत सी बीमारियों को दूर करते हैं इसके अलावा इसके पत्ते रक्त सोधक का कार्य करते हैं और इसके इन पर गुलो आती है कील मुहासों को ठीक करते हैं अमरूत के फूल अमरूत के फूलों का पेश्ट बना लें और कील महासों पर लगाएं बहुत ही लाबदायक, बहुत ही गुड़कारी, बहुत ही फायदेमन हैं अमरूत के फूल अमरूत के पत्ते भी बहुत लाबदायक माने गए हैं अमरूत के पत्तों को कच्चा चबा कर खा सकते हैं फूलों को भी कच्चा चबा कर खा सकते हैं आज आपको ग्यान दर्शन बन अवसाच चैनल की तरफ से अमरूत के पत्ते अमरूत के फूलों के बारे में जानकारी दी गई है यह एंटी बैक्ट्रियल होते हैं रक्त सोधक ह होते हैं कील मुहासों को ठीक करते हैं इसकिन पर गुलो लाते हैं आज आपको अम्रूत के फूलों के बारे में जानकारी दी गई है समय समय पर जो भी फल फूल पेंड़ पो दे हमें उपलब्द होते रहेंगे हम अपने चैनल के माध्यम से आप तक विचार साजा करते रहेंगे आज आपको या जो फूल दिखलाई दे रहे हैं यह अम्रूत के हैं या बहुत ही लाबकारी और बहुत फायदेमंद हैं हमारे चैनल ग्यान दर्शंद बनौत को लाइक करें सस्क्राइब करें और कमेट करें ताकि हमारे चैनल का प्रोगेस को सके एक बार लाइक अवस्थि कर दें ताकि मोटिवेशन हो जाए और हमारा मन आप तक अच्छे-च्छे वीडियो पहुचाने का करें इन्ही बातों के साथ हम बाणी को ब्राम देते हैं जय हिंद जय भारत धन्यवाद बंदे मात्रम मिलते हैं अगले वीडियो में